A very good morning to dear students. हम पढ़ रहे हैं सेकंड चैप्टर जिसका नाम है बिजनेस एक्टिविटीज़। दो प्रकार की होती हैं, एक पढ़ी थी हमने इंडस्ट्री और दूसरी पढ़ी थी हमने इसमें कॉमर्स। इंडस्ट्री पढ़ चुके हैं हम, आज हम पढ़ेंगे कॉमर्स क्या होता है। तो कॉमर्स यानी कि वाणिज्य, it refers to the sum total of all these activities which are engaged in the removal of hindrances of person, place, time, risk, finance and information in the exchange of commodities. इसका अर्थ ये हुआ कि ये उन समस्त क्रियाओं का योग है जो वस्तुओं के आदान प्रदान, एक्सचेंज ऑफ कमोडिटी, वस्तुओं के आदान प्रदान में उत्पन्न होने वाली व्यक्ति, स्थान, समय, जोखिम, वित्त व सूचना की बाधाओं को दूर करने के लिए की जाती हैं। कॉमर्स में मतलब वो सारी एक्टिविटीज़ आएंगी आपकी जो हम वस्तुओं के एक्सचेंज को लेकर आदान प्रदान, परचेज एंड सेल, वस्तुओं का आदान प्रदान का मतलब है परचेज एंड सेल में जितनी भी डिफ़िकल्टीज आती हैं, बाधाएं आती हैं, ये उनको दूर करती है। जैसे व्यक्ति की बाधा कॉमर्स दूर करता है। व्यक्ति की बाधा मतलब जब माल बनता है उसे ग्राहकों तक पहुंचाना है तो उसे कौन लेके जाते हैं? मिडल मैन, उनको बोलते हैं व्यक्ति। मिडल मैन का मतलब है होलसेलर या रिटेलर। उसके बाद स्थान की बाधा, स्थान की बाधा का मतलब है जहाँ पर माल बनता है और जहाँ पर माल पहुँचाया जाता है, तो एक स्थान से दूसरे स्थान तक माल कैसे पहुँचाया जाएगा, उत-, इसके उत्पादन स्थल से माल उठाकर इसके उपभोग स्थल तक माल पहुंचाना होता है, तो स्थान की बाधा आती है। फिर समय की बाधा आती है। जब कंपनियां माल बनाती हैं तो बहुत ज़्यादा मात्रा में बना लेती हैं, वो सारा माल उसी समय बिक नहीं जाता, तो समय की बाधा को दूर करता है। तब तक के लिए माल जो है वो वेयर हाउस यानी कि गोदामों में रखा जाता है। माल को फैक्ट्री, फैक्ट्रियों से उठाना पड़ता है जहां माल बनता है और उपभोक्ताओं तक पहुंचाना पड़ता है जहां माल उपभोग होता है। तो रास्ते में जब माल चलता है तो रिस्क रहता है कि माल हमारा ख़राब ना हो जाए, कोई एक्सीडेंट ना हो जाए, किसी और प्रकार की अड़चन ना आ जाए, माल जिसकी वजह से ख़राब हो जाए, तो इंश्योरेंस कंपनियां जो है वो इस जोखिम को दूर करती हैं। वित्त की बाधा को दूर करते हैं बैंक। जैसे बिजनेस में फाइनेंस की प्रॉब्लम आती है तो बैंक वाले इस प्रॉब्लम को दूर करते हैं। माल बन गया है लेकिन उपभोक्ताओं को इसका पता नहीं है क्योंकि उपभोक्ता बड़ी दूर बैठे हैं, माल कहीं और बन रहा है, तो इसकी इन्फॉर्मेशन जो है वो एडवर्टाइजमेंट के थ्रू जो है वो पहुँचती है। तो ये सारा काम जो है वो कॉमर्स करता है, वाणिज्य। वाणिज्य के द्वारा ये सारी बाधाओं को दूर किया जाता है। तो इसमें ये सारी एक्टिविटीज़ शामिल हैं जो वस्तुओं के आदान प्रदान में उत्पन्न वाले, होने वाली बाधाओं को दूर करने के लिए की जाती हैं। अब ये एक डायग्राम सा मैंने बनाया है, इसमें ही है ये प्लेस ऑफ प्रोडक्शन और ये है प्लेस ऑफ कंजम्पशन। यहाँ पर माल बना और यहाँ पर माल कंज्यूम हुआ, लेकिन यहाँ बीच में जो है वो बहुत सारे काम करने पड़ते हैं। यहाँ से माल उठाना, यहाँ पहुँचाना कोई आसान काम नहीं है। बीच में ये सारी जो मैंने बताई हैं आपको, person, place, time, risk, finance और इंफॉर्मेशन, ये सारी हिंड्रेंसेस यानी कि बाधाएँ आती हैं और इन बाधाओं को दूर जो करता है वो है commerce. The above discussion makes it clear that commerce is the sum total of all those activities which have to be undertaken in carrying things from the place of production to the place of consumption. आया समझ कि ये जो हमने डिस्कशन की है इससे हमें ये पता चला है कि इसमें वो सारा एक्टिविटीज़ का टोटल है, वो सारी एक्टिविटीज़ इसमें आ जाएंगी जो प्लेस ऑफ प्रोडक्शन से माल उठाएंगी और प्लेस ऑफ कंजम्पशन तक जो है वो पहुंचाएंगी, वो सारी एक्टिविटीज़ जो है वो कॉमर्स में आ जाएंगी। अब कॉमर्स के दो पार्ट हैं, जैसे पीछे भी मैंने बताया था आपको, एक इसको बोलते हैं ट्रेड और दूसरी को बोलते हैं ऑक्सिलरीज टू ट्रेड, व्यापार के सहायक। एक व्यापार आता है इसमें और एक आता है व्यापार के सहायक। व्यापार क्या होता है? वही बिजनेस जिसमें purchase and sale of goods and services की जाती है और प्रॉफिट कमाया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं? व्यापार या बिजनेस। एक बार फिर से सुन लो, trade means buying and selling of goods और services with the purpose of getting profit. इसका अभिप्राय लाभ प्राप्ति के उद्देश्य से वस्तुओं तथा सेवाओं के विक्रय विक्रय से है। अब इसका हम करेंगे क्लासिफिकेशन, ट्रेड का भी क्लासिफिकेशन करेंगे हम। इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, होम ट्रेड और फॉरेन ट्रेड। एक को बोलते हैं देशी व्यापार और दूसरे को बोलते हैं विदेशी व्यापार। होम ट्रेड के भी तीन भाग हैं और फॉरेन ट्रेड के भी तीन पार्ट हैं। देशी व्यापार तीन प्रकार का होता है, कौन कौन सा? Local level, state level, national level. जो एक स्थानीय स्तर पर होता है उसको बोलते हैं लोकल लेवल ट्रेड। जो एक ही स्टेट के अंदर होता है उसको बोलते हैं स्टेट लेवल का व्यापार, और जो पूरे देश के अंदर हो, एक ही देश के अंदर हो, उसको बोलते हैं नेशनल लेवल का व्यापार। और फॉरेन ट्रेड भी तीन प्रकार का होता है, कौन सा? इंपोर्ट। इंपोर्ट होता है जब दूसरे देश से माल जो है वो अपने देश में आता है उसको बोलते हैं इंपोर्ट। जब अपने देश से माल दूसरे देश को भेजा जाता है उसको बोलते हैं एक्सपोर्ट। और थर्ड होता है इंटरपोर्ट। इंटरपोर्ट होता है जब दूसरे देश से माल मंगवाया जाता है लेकिन उसका यूज़ अपने देश में ना करके किसी और देश को आगे जो है वो एक्सपोर्ट कर दिया जाता है तो उसको बोलते हैं इंटरपोर्ट व्यापार या ट्रेड। तो इस तरह से ये भी तीन प्रकार का होता है। अब जो लोकल है, स्टेट लेवल है, नेशनल लेवल है, इन तीनों में क्या हो सकते हैं? होलसेलर भी हो सकते हैं और रिटेलर भी हो सकते हैं। होलसेल ट्रेड होता है थोक व्यापार, जो बड़ी मात्रा में माल उठाते हैं और आगे रिटेलर को बेचते हैं। और रिटेल ट्रेड हो गया फुटकर व्यापार, जो थोड़ी थोड़ी मात्रा में ही होलसेलर से खरीद के लाते हैं और आगे थोड़ी थोड़ी मात्रा में ही आगे कस्टमर को बेचते हैं, उसको बोलते हैं रिटेल ट्रेड। अब इनके बारे में मैं आगे डिटेल में आपको नेक्स्ट चैप्टर में या नेक्स्ट अपने लेक्चर में करवाऊंगी। आज के लिए इतना ही काफ़ी है और ये काफ़ी सिंपल और इजी है, तो I hope आपको समझ आ गया होगा। Thank you.